नमस्कार, मैं हूँ सोनू और आप देख रहे हैं Media Darshan अखबार का यूट्यूब चैनल। इस वक्त बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार उड़ीसा पहुंचकर उन्होंने उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक से मुलाकात करने के लिए उड़ीसा पहुंच गए हैं। यह जो तस्वीर देख रहे हैं जो नीतीश कुमार और नवीन पटनायक का है। लगातार विपक्षियों को नीतीश कुमार एकजुट करने में लगे हुए हैं कि किसी भी तरह 2024 में मोदी सरकार को हैट्रिक लगाने से रोका जा सके। इसीलिए 2024 में बीजेपी के विजय पताका को रोकने के लिए नीतीश कुमार चक्रव्यूह की रचना कर रहे हैं कि किसी भी हर हाल में बीजेपी को रोका जा सके। इसीलिए लगातार नीतीश कुमार बड़े बड़े नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं। कुछ दिन पहले नीतीश कुमार दिल्ली पहुंचे हुए थे और दिल्ली पहुंचकर राहुल गांधी, मल्लिका अर्जुन खड़गे सहित दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल से मुलाकात किए थे। इस बार आर पार की लड़ाई में नीतीश कुमार अपनी सारी ताकत को झोंक बीजेपी को हार का स्वाद चखाना चाहते हैं। इसीलिए नीतीश कुमार उड़ीसा पहुंचे हुए हैं, जो कि पूर्वी भारत का सबसे बड़ा राज्य उड़ीसा माना जाता है। वहीं उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक और बीजेपी का लंबे समय तक चोली दामन का रिश्ता था। अचानक कुछ हुआ, इसके कारण दोनों के संबंध में दरार आया और दोनों अलग हो गए। लेकिन 2014 और 2020 में मोदी लहर में भी पटनायक ने शानदार जीत हासिल किया और उड़ीसा में मोदी मैजिक का जलवा नहीं जल पाया। और फिर एक बार अपने मुहिम को जारी रखते हुए नीतीश कुमार उड़ीसा के भुवनेश्वर पहुंचकर नवीन पटनायक से मुलाकात करने पहुंच गए हैं। इसके बाद वहां से आने के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार महाराष्ट्र पहुंचकर उद्धव ठाकरे से भी मुलाकात करेंगे और फिर वहीं पर एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार से भी मुलाकात करेंगे। वहीं जदयू के लोगों का कहना है कि हर जगह से अच्छे संकेत आ रहे हैं, इसीलिए नीतीश कुमार सारी पार्टियों को एकजुट करने में लगे हुए हैं। यहां तक कि नीतीश कुमार पश्चिम बंगाल के सीएम ममता बनर्जी से भी मुलाकात कर चुके हैं। वहीं यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव से भी मुलाकात कर चुके हैं और अब उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक से मिलने भुवनेश्वर पहुंच गए हैं। बाकी तमाम आप ऐसे ही खबर देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। मैं Media Darshan से सोनू कुमार, धन्यवाद।